चलिए आ जाइए। और जितने बच्चे नए ज्वाइन हुए हैं उनको पहले क्लास से देखना पड़ेगा, क्योंकि एक तरीके से मान के चलो ये बहुत एंड में चल रहे हैं। पहला क्वेश्चन कहता है P Q R has a following capital structure दिसंबर इकतीस का। कहता है सर इक्विटी शेयर है, प्रेफरेंस शेयर है, डिबेंचर है, ठीक है। कहता है the equity share of the company are quoted 110, यानी सर पी जीरो दे दिया आपको, सॉरी 102, and the company expected declare dividend 9, यानी डी वन दे दिया आपको 9। The company has registered dividend growth, और कंपनी का ग्रोथ रेट जो है वो 5% का है, और 5% का यानी G which expected to be maintain. बोल रहा है ठीक है ये बना रहेगा, ग्रोथ हमारी 5% हर साल रहने वाली है। Assume that the tax rate applicable of the company 30%, calculate weighted average cost of capital. तो पहले सवाल में कुछ सीखने को नहीं, पहले जो हमने करा था वही रहेगा। तो सबसे पहले हमारे पास क्या क्या है, इक्विटी शेयर कैपिटल कितने रुपए का सर, अब कुछ भी नहीं बोला तो बुक वैल्यू पे ही होगा, कितने, 5 लाख। अब आगे देखा जाए तो 9% प्रेफरेंस शेयर 2 लाख। आगे देखा जाए 10% डिबेंचर कितने हैं, 3 लाख। अब सर हमें कॉस्ट चाहिए हर किसी का, तो मैं सबसे पहले के ई निकाल लूं, यहां से के ई बड़े आसान से निकाला जा सकता है। के ई क्या होता है हमारा सर, के ई होता है हमारा D one, D one divided by P zero plus G, nine divided by one zero two plus में G zero point zero nine into hundred. क्या जवाब आया इस?
सेवनटीन पॉइंट एट टू। तो सर 17.82 है तो यहाँ पे आ जाएगा 0.1782, ठीक है। अब सर केपी निकाल लेते हैं। अब ध्यान रखिएगा केपी में जब तक कॉर्पोरेट डिविडेंड टैक्स नहीं बोलता या मार्केट वैल्यू नहीं बोला जाए तो केपी सेम ही रहता है। हालाँकि मैं केपी निकाल के दिखा देता हूँ आपको, क्योंकि रिडीमेबल तो नहीं है, सिंपल है। केपी क्या होगा, D divided by NP. Sir D कितना होगा, नाइन है तो सौ रुपए का एक मान लो, नाइन और सौ रुपए का एक है, तो जवाब क्या आ गया इसका, nine percent, zero point zero nine. Sir debenture बदल जाएगा क्योंकि टैक्स रेट है। केडी क्या होता है, interest one minus T divided by NP. Sir interest कितना, सौ रुपए का मानेंगे दस रुपए डिवाइडेड बाय सौ, one minus T zero point tax है थर्टी, तो इसका आंसर आ जाएगा हमारा सेवन परसेंट, तो जीरो पॉइंट जीरो सेवन। चलिए अब मल्टीप्लाई कर लेते हैं, eight nine one double zero product. हाँ किसका, कैसे क्या रह गया, अच्छा ग्रोथ जीरो पॉइंट फाइव है भाई, इसका थोड़ा गलत हो गया हमारा, थर्टीन पॉइंट एट टू आएगा है ना, थर्टीन पॉइंट एट टू, थोड़ा चेंज कर लेते हैं चलो, zero point one three eight two point तेरह बयासी इंटू में पाँच लाख, six nine one double zero, ठीक है, दो लाख इंटू में पॉइंट जीरो नाइन, अठारह हजार, तीन लाख इंटू में पॉइंट जीरो सेवन, इक्कीस हजार प्लस अठारह हजार plus six nine one double zero, one zero eight one double zero, पाँच और पाँच दस लाख, ठीक है, निकाल ले डब्ल्यू ए सी सी। तो यहाँ क्या आएगा इसका फॉर्मूला क्या था, प्रोडक्ट divided by sigma, product है 108 डिवाइडेड बाय 10 लाख इंटू 100, 10 पॉइंट। तो सर पहले वाले में आपको कुछ सीखना ही नहीं पड़ा, ये तो आपको पहले से ही पता था, है कि नहीं? मेन ये क्वेश्चन कराने का पर्पस क्या है, मैं दूसरा सिखाना चाहता हूँ। पर्पस है कि मैं दूसरा सिखाना चाहता हूँ। चलिए ये यूज कर लेंगे अभी, आगे पढ़ते हैं। Assume that the company can raise additional loan. अब एक सवाल हमेशा याद रखिएगा, कंपनी का ये एग्जिस्टिंग कैपिटल स्ट्रक्चर है, मतलब पहले से ही चला आ रहा है। उसके बाद ना कंपनी बाद में चाहती है कि यार और पैसे चाहिए, तो जो नए लोन होते हैं ना वो हमेशा मार्केट वैल्यू पे निकाला जाएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो एग्जिस्टिंग वाला तो किस पे रहेगा हमारा, कुछ नहीं बोला हो तो कॉस्ट पे। जो नए वाला एडिशनल लोन, जैसे कि कंपनी को और एडिशनल टर्म्स लोन चाहिए, इसको कितने का चाहिए हमारा, 5 लाख रुपए का लोन चाहिए, तो इसी को हम बोलते हैं डब्ल्यू एम सी सी, यानी मार्जिनल cost of capital या weighted average marginal cost of capital, जो कि आगे चल के क्वेश्चंस में आएगा। तो सर होता क्या है मार्जिनल cost of capital, और यहाँ पे नॉर्मल इसको डब्ल्यू ए सी सी भी बोलते हैं। सिंपल क्वेश्चन जो होता है वो होता है डब्ल्यू ए सी सी। अगर उस क्वेश्चन के अलावा बोलता है कि हम नए फंड को रेज करना चाह रहे हैं, नए पैसे चाहिए हमें, तो उसको हम मार्जिनल बोल लो या न्यू डब्ल्यू ए सी सी बोल सकते हो। और वो हमेशा किस पे निकाला जाता है सर, हमेशा मार्केट प्राइस पे निकाला जाएगा, इस बात का ध्यान रखना है आपको। तो जैसे ये वाला पॉइंट है, किस पे निकालेंगे हम, हमेशा ऑलवेज मार्केट प्राइस पे लेके चलेंगे, ठीक है। ये अजम्पशन रहता है हमारा कि हम मार्केट प्राइस पे इसको पूरे को कैलकुलेट करके चलेंगे। तो पहले ये बात समझिए क्या कहता है आगे, to finance expectation calculate revise W A C C. मतलब भैया अब अगर आपका पहले वाला सारा सिनेरियो था वो ओके है, लेकिन उसी सिनेरियो में आप मान लो कि आपका 12% का क्या आ जाए, डिबेंचर भी आ जाए। यानी यहीं पे कहना चाह रहा है कि मान लो 12% डिबेंचर कह दिया मैंने, 12% का लोन भी आ जाए, दैट इज हमारा 5 लाख रुपए का, तो फिर तो हमारा बदल जाएगा ना डब्ल्यू ए सी सी, समझिए, क्योंकि एक चीज एड ऑन हो गया। आगे क्या कहता है, the company expansion business risk associated with the new finance may be being market price, जो 102 रुपए का पहले का शेयर का हुआ करता था वो कितने का हो गया, 96 का। इस बात का ध्यान रखिए। यानी जब हमने फंड रेज किया, कंपनी के ऊपर कर्जा आया, कर्जा आने की वजह से लोगों को लगा यार कंपनी के पास डेट यानी कर्जा बहुत ज्यादा आ रहा है, तो इसकी कंपनी में से इन्वेस्टर ने अपने पैसे निकालने चालू कर दिए होंगे, जिसकी वजह से रीजन बीइंग इसके शेयर्स के प्राइस क्या हो गए, डाउन। पहले कितने का था, 102 का, फिर कितने का हुआ हमारा, 96 का हमारा शेयर्स का मार्केट प्राइस हो गया। तो पहले समझ में आया आपको, दो पॉइंट दे रखा था हमें सवाल में, सवाल के अंदर हमारे जो दोनों पॉइंट थे, तो मैंने क्या कहा, डब्ल्यू एम सी सी, अभी आगे वाले क्वेश्चन में आएगा। डब्ल्यू एम का मतलब क्या होता है, जो ये वाला पार्ट होगा ना, सिर्फ यही करके दिखाना होगा, that is W M C C 10.81। पीछे वाले का आंसर ना देखो, आंसर में कई बार बच्चों का हो सकता है, मे भी बच्चे बोले सर हमारा तो थोड़ा सा ना फर्क आ रहा है। अब मैं बोलूं भाई फर्क कैसे आ रहा है आपका थोड़ा सा, तो जवाब ये है कि सर जो फर्क आ रहा है ना थोड़ा बहुत पॉइंट में कुछ फर्क आ सकता है, मेरा 10.81 है। अब देखो पहले कि क्या आंसर है पूछे पीछे वाले का, मैं एक बार, क्योंकि पॉइंट के बाद ना कुछ एक पॉइंट का मे भी फर्क आता है तो चलेगा, कुछ एक पॉइंट जैसे 81 की जगह पे आ जाए 80 आपका, तो वो क्या होता है कि हम पूरे फ्रैक्शन वगैरह ये पूरे डिजिट नहीं लिए ना हमने, 382 पे स्टॉप कर दिया, लेकिन एक्चुअली में देखोगे तो ये तो इससे कहीं आगे जा रहा था डिजिट, तो इसकी वजह से फर्क आ रहा है, आ सकता है। तो जो बच्चे बुक में आंसर देखते हैं, बुक में देख लीजिए आंसर क्या है, देखिए चेक करिए जो ऑफलाइन वाले बच्चे हैं। ठीक है, 10.8 है तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। करें आगे, चलिए। अब मैंने क्या कहा, देखिए एडिशनल लोन लिया ना हमने, तो एडिशनल लोन लेने की वजह से क्या-क्या बदलाव होगा, क्योंकि इक्विटी का मार्केट प्राइस हमारे पास है, एक तो इक्विटी शेयर का वैल्यू बदल जाएगा, ठीक है, दूसरा क्या हमारा चेंजेस हो सकता है इसमें, केई का वैल्यू निकल जाएगा, क्योंकि जैसे ही मार्केट प्राइस चेंज होगा तो केई का वैल्यू भी निकल जाएगा, ठीक है। और एक न्यू हमारे पास डेट आ, आ गया है, इसका भी प्राइस आ जाएगा हमारा। तो हम फटाफट से यहाँ पे इसको न्यू केई से निकाल लेते हैं। हम क्या करते हैं, ये ऊपर का क्वेश्चन हो गया, यहाँ कम बहुत स्पेस है फिर भी यहाँ काम करते हैं, न्यू केई निकाल लेते हैं, न्यू केई।
अगेन क्या होगा, डी वन प्लस में जी, अब डी वन तो नाइन ही रहने वाला है, बस ये जो हमारा 102 था उसे क्या करना है, इंटू में हंड्रेड। इसको बुक वैल्यू पे भी निकाला जा सकता है, मैं बाद में बताऊंगा बुक वैल्यू पे कब निकाला जाता है, मतलब इसी चैप्टर में सीखेंगे हम। क्या आ रहा है नाइन पॉइंट एक हमारा लोन है तो के एल भी निकलेगा। के एल कितना लोन पे इंटरेस्ट है, बारह परसेंट, पांच लाख पे बारह परसेंट साठ हजार डिवाइडेड बाय पांच लाख और one minus T zero point three, तो ये हो जाएगा हमारा साठ हजार इंटू पॉइंट सेवन डिवाइड पांच लाख, एट पॉइंट फोर परसेंट। ये ले लिया मैंने जीरो पॉइंट जीरो एट फोर और ये ले लिया मैंने कितना नाइन पॉइंट जीरो, किसमें, अच्छा ग्रोथ रह गया भाई, ग्रोथ होगा इसमें, ऐसा नहीं है नहीं होगा, वो रह गया, मैंने ऊपर लिखा है फॉर्मूले में, यहाँ रह गया जीरो पॉइंट कितना आ रहा है आप बताओ, फोर्टीन पॉइंट थ्री सेवन फाइव, तो जीरो पॉइंट वन फोर। अब ये मार्केट प्राइस कैसे निकालेंगे सर, हमारे पास शेयर कितने हैं, ठीक है, अब पांच हजार से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे हम, यानी शेयर्स का प्राइस कितना है करंट में, पांच हजार इंटू नाइन्टी सिक्स, चार अस्सी। इसको कॉस्ट प्राइस पे निकालेगा। बेसिकली मैं डब्ल्यू एम सी सी पे ज्यादा एफर्ट लगा रहा हूँ। या एक काम करते हैं, अभी कॉस्ट पे ही सीख लेते हैं, डब्ल्यू एम सी सी जब करेंगे तभी बताऊंगा, अभी कॉस्ट पे ही निकाल लो इसको। पांच लाख, अभी हम इसी पे निकाल लेते हैं, ठीक है सर। ये सारा का सारा बदल जाना है, ये भी बदल जाएगा। यहाँ मार्केट प्राइस नहीं लिया, ऑलवेज मार्केट प्राइस पे निकाला जाता है जब डब्ल्यू एम सी सी होता है। मैं भी डब्ल्यू, इसने सवाल में क्योंकि बोला कि भैया आपको ना डब्ल्यू ए सी सी ही निकालना है, आपको क्या निकालना है, डब्ल्यू ए सी सी ही निकालना है, तो इसलिए हम इसको कॉस्ट प्राइस पे ले लेते हैं अभी फिलहाल के लिए, ठीक है। चलिए, तो पाँच लाख इंटू में point one four three seven five, ये आ गया इकहत्तर एट सेवन फाइव। अब मल्टीप्लाई लास्ट वाला, ये तो बदलाव हुआ नहीं इसमें, बस पॉइंट एट फोर इंटू पाँच लाख, चार बयालीस हजार। अब टोटल कर लेते हैं, ये हो जाएगा पंद्रह लाख इकहत्तर पिचासी आठ सौ पिचहत्तर, वन फिफ्टी टू। अब आंसर बता दो, कौन बताएगा, थोड़ा छोटा कर लेते। चलिए W A C C one five two divided by पंद्रह लाख इंटू हंड्रेड, टेन पॉइंट वन नाइन। तो ये इतना फर्क पड़ गया, ये ten point one nine. Market value वाला भी डिस्कस कर लेंगे, ठीक है, क्लियर। तो यानी सर जो मार्केट वैल्यू का प्राइस होगा, अगर ऐसे पॉइंट आ जाता है एक और एक मार्केट प्राइस हो जाता है, तो हमें कितनी बार क्वेश्चन करने पड़ेंगे, दो बार। तीसरा पॉइंट भी कोई आ जाए तो हमें इसी टेबल को कितनी बार बनाना पड़ेगा, तीन बार। जैसे जैसे बोला जाएगा वैसे वैसे करेंगे। यहाँ पे क्योंकि डब्ल्यू ए सी सी बोला तो हम नॉर्मल निकाल रहे हैं, जहां पे मार्जिनल वाला आएगा तब कर लेंगे। अभी सिर्फ इस पे फोकस करिए, कुछ नया नहीं सीख रहे, अभी हमने ये किया है, ठीक है। चलिए अब मैं ना इतने सारे क्वेश्चन करने के बाद आपको ये तो आइडिया हो ही गया कि सर क्वेश्चन को कैसे करना होता है, है ना। तो मैं अब एक काम करता हूं, जो बुक वाले पैटर्न फॉलो करते हैं ना, जिसको वो अच्छा लगे वो ऑप्ट कर लेना, नहीं तो हम ये वाला तो हम कर ही रहे हैं। अब बुक वाले क्या फॉलो करते हैं, एक मैं अपने एग्जाम्पल से ही बता देता हूं, आप उसके अकॉर्डिंग कर लोगे। आप देखिए, मान लीजिए बुक के अंदर आंसर जो होता है वेट के हिसाब से करते हैं।
अब चलो जो
बुक के अंदर ना थोड़ा सा कैलकुलेशन कम है और मेरे को लगता है कई बार ज्यादा भी है।
ये सेकंड ऑल्टरनेट है, क्योंकि कई बार आपको ना इस मेथड से करना पड़ सकता है। एक सवाल अभी मैंने देखा, मान लो इक्विटी है पाँच लाख, मान लो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है दो लाख, मान लो इक्विटी शेयर कैपिटल, इक्विटी तो हो गया, मान लो डिबेंचर है तीन लाख, ठीक है। ये तीन जानकारी गिवन है। और हम बात करें कॉस्ट की ना, तो जो कॉस्ट दे रखा है ना आपको, आपको कॉस्ट गिवन है। सर क्या है कॉस्ट, मान लेते हैं zero point one, zero point two, zero point zero six, ये मैंने मान लिया, एक अजम्पशन ले रहा हूं, अपनी मर्जी से मान रहा हूं सारा डेटा। यानी ये सब तो आप निकालते हो और आता भी है निकालना, के ई कैसे निकाले, के पी कैसे निकाले, के डी कैसे निकाले, ये तो हमने स्टार्टिंग के दो क्लास यही सीखा था हमने। अब हमें क्या करना होता है, यहाँ पे इसको वेट देना होता है, और वेट का मतलब है कि ये कितने परसेंट है टोटल का। टोटल कितना हो गया, तो भैया दस लाख का कितने परसेंट है ये, आपको वेट देना होगा। तो आपको कैसे निकालोगे वेट, पांच डिवाइडेड बाई दस, ये पहले का वेट हो गया इक्विटी का। सर प्रेफरेंस शेयर का कैसे निकालोगे, दो डिवाइडेड बाई दस। सर डिबेंचर का कैसे निकालोगे, तीन डिवाइडेड बाई दस, यानी एक वेट ले लेंगे। तो सर इसका वेट क्या आ जाएगा, अगर पांच है तो फिफ्टी परसेंट आ जाएगा ना, तो जीरो पॉइंट फाइव आ गया। अब इसको सॉल्व करो, पांच डिवाइडेड बाई दस, जीरो पॉइंट फाइव ही आएगा, एक बटा दो जीरो पॉइंट फाइव जाएगा। ये पांच लाख है ऊपर, ठीक है। इसका क्या आएगा, इसका क्या आएगा। अब हमें कॉस्ट निकालने के लिए एक सिंपल सा पार्ट करना है। पहले यहां तक देखिए, समझ में आया? हर बच्चों को वेट निकालना आ गया क्या? हर बच्चे को वेट निकालना आ गया तो मैं सीधा और सीधा केओ निकाल दूंगा, यानी डब्ल्यू ए सी सी निकाल सकते हैं। कैसे? इन दोनों को मल्टीप्लीकेशन कर देंगे, वेट को और कॉस्ट को। तो सर वेट कितना है, पचास और फाइव कितना आ जाएगा, ये मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो पॉइंट फाइव ही रहेगा ना, मल्टीप्लाई करना जीरो फाइव हो जाएगा, हाँ जीरो फाइव हो जाएगा। ये क्या आ जाएगा, जीरो पॉइंट, ये क्या हो जाएगा, zero point zero one eight. अब इनका टो, टोटल कर दो, यही डब्ल्यू ए सी सी है।
और इंटू हंड्रेड। अगर मैं इसका टोटल करूँ ना तो ये आ गया हमारा zero point one zero eight. अब डब्ल्यू एच सी सी क्या होगा, अगर zero point one zero eight है और इंटू हंड्रेड अगर करते हो परसेंटेज के लिए तो टेन पॉइंट एट आ गया हमारा। तो बस बुक वाले जो करते हैं ना इस वेट के हिसाब से करते हैं और नथिंग, कोई चेंज नहीं है। हम वेट कैसे कर लेते हैं, मल्टीप्लाई करके वेट निकाल लेते हैं, सबसे लास्ट में हम वेट करते हैं और ये स्टार्टिंग से ही वेट करके चलते हैं। अ, रीनू सर एक बार अगेन बता दें, देखिए मैं एक बार फिर से बता देता हूँ। अब देखिए आपको क्वेश्चन में क्या था, ये अमाउंट फंड गिवन था और फंड के साथ ये वाला आपने फाइंड कर लिया था। अब आपको ना इसका वेट निकालना है, हर कोई कितने परसेंट के बराबर है, किसका परसेंट, टोटल का। तो टोटल का परसेंट निकालने का पांच बटे दस, यानी पांच लाख और इसके डिवाइडेड बाई टोटल। अगर आपके सौ में से बीस नंबर आते हैं तो क्या बोलोगे आप, बीस डिवाइडेड बाई सौ, बीस परसेंट है ना, तो जीरो पॉइंट टू बोल दोगे इसको। सेम ऐसे हर किसी का एक परसेंटेज निकाला लेकिन हंड्रेड मल्टीप्लाई करे बिना वेट में, तो इस तरीके से हमने निकालते गए। तो अगर देखा जाए तो क्या क्या आ गया हमारा, इसका पॉइंट फाइव आ गया, सेम इसका क्या आ गया पॉइंट टू आ गया। इसके बाद इसका देखा जाए तो क्या आ गया पॉइंट। अब हमने क्या करा, इन दोनों को, सॉरी इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, इन दोनों को। तो अगर इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा इसका हमारा पॉइंट। अब इसको इसको मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आ जाएगा, और इसको और इसको मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आ जाएगा, ये इसको ऐड कर देंगे हम और ये वैल्यू आ गया हमारा। और जिसको ऐड करके वैल्यू निकाला इस पे लास्ट में आप मल्टीप्लाई कर दो हंड्रेड से, वही क्या आ जाएगा आपका weighted average cost of capital.